Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो आज हमारा मॉक टेस्ट एग्जाम से पहले का फर्स्ट है और आज से लेकर अब एग्जाम तक आपको डेली हर दिन बहुत सारे क्वेश्चंस के प्रैक्टिस करनी है। और इस मॉक टेस्ट में बीपीएससी ने जो क्वेश्चंस पूछे हैं टीआरई वन और टीआरई टू में वही क्वेश्चंस हैं। ये जीएस का क्लास है। सबसे पहले बता देती हूँ कि ये आपकी जो क्लास है वो one two five, six to eight, नौ से दस और ग्यारह से बारह सभी में जो है काम आएगा, क्योंकि जीएस का टॉपिक आप सभी का सेम है। ठीक है, तो प्लीज़ जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं ये मत पूछो कि सिक्स टू एट में काम आएगा, नौ से दस में, सब में काम आने वाला है, क्योंकि जीएस आप खुद देख लीजिए ना, आपका सिलेबस में क्या दिया गया है वही है हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। तो आज हमारा जो है, कल से ही हमारा मॉक टेस्ट स्टार्ट है, आपको पता ही है, बट वो तो उसमें मैंने मिक्स क्वेश्चंस लिए थे। तो बेसिकली देखा जाए तो आज से हमारा मॉक टेस्ट स्टार्ट एग्जाम से पहले का, और आज मैं टोटल सेवेंटी क्वेश्चंस लेकर आई हूँ। तो मैं चाहूँगी कि आप में से जितने लोग भी इस क्लास को देख रहे हैं सत्तर में से सत्तर लाने की कोशिश करें, अपना स्कोर बताएं। और इसके पहले की जितनी भी क्लासेज हैं वो मेरी प्लेलिस्ट बनी हुई है BPSC TRE 3 की क्लास, उसमें मैंने अभी तक कम से कम चार से पाँच क्लासेस करा दिया है। तो ये आप, आपके बहुत काम आने वाला है। पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सो that आप सभी के सामने ऐसी ही क्लास आती रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। तो देखिए ये क्वेश्चंस अभी रिसेंटली जो एग्जाम हुआ था ना आपका टीआरई टू, उसके क्वेश्चंस हैं सारे। आदित्य एल वन उपग्रह का सूर्य अवलोकन, मतलब जो ऑब्जर्वेशन बिंदु है वो आपसे पूछ रहा है। L one, L two, L three तीनों ऑप्शंस में लिखा है। तो इसका जो आदित्य एल वन उपग्रह था, इसका सूर्य अवलोकन बिंदु की बिंदु की बात किया जाए तो वो है एल वन। ठीक है, सो ऑप्शन नंबर ए। चालीस क्वेश्चन देखिए साइंस का है। अदरक एक भूमिगत तना है एवं जड़ नहीं है, क्यों क्यों अदरक एक तना है जड़ नहीं है, ये आपसे पूछ रहा है। और ये आपके एनसीईआरटी में भी मिल जाएगा, क्योंकि इसमें गांठ एवं पर्व होते हैं। सो ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी F L is equal to ten centimetre है, पानी में से डूबे डुबोने पर यह कार्य करेगा। तो ये आप बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो ये कैसे काम करेगा, तो आपको पता ही है इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा सी। ठीक है, F L is greater than ten centimetre के एक उत्तल लेंस की तरह ये काम करेगा। सो एक फिजिक्स का क्वेश्चन पूछा है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। मैथ के तीन से चार क्वेश्चंस बस पूछे जाते हैं जो भी अपर क्लास के जीएस है, बाकी वन टू फाइव में तो सोलह क्वेश्चंस मैथ के पूछे गए हैं। चलिए आगे चलते हैं, और ये काफी लेंदी क्वेश्चन है, ये देखिए देखिए हालांकि दृश्य प्रकार में जल पारदर्शक होता है, दूरस्थ वस्तुओं को जल की महीन बूंदों से निर्मित कोहरे में नहीं देखा जा सकता। यह इसीलिए होता है क्यों? क्योंकि अधिकतर प्रकाश बिखर कर आभासी अस्पष्टता निर्मित करता है। इसी वजह से इसी वजह से इसको हम निर्मित कोहरे में नहीं देख सकते हैं, because ये बहुत ज़्यादा प्रकाश बिखर कर आभासी अस्पष्टता निर्मित कर देता है, मतलब क्लियर नहीं दिखता है। So option number B.
फोर्टी थ्री देखिए, एक वर्णी प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है, इसमें से कौन सा गुण नहीं बदलता है? जब वो एक माध्यम से दूसरे में जाएगा तो इसमें इन तीनों में से कौन सा गुण नहीं बदलेगा वो आपसे पूछ रहा है, और वो है आवृत्ति। ये गुण नहीं बदलता है, बाकी के तीनों ये दोनों बदल जाएंगे। तो अगर इसमें राइट आंसर पूछा जाए तो वो होगा आवृत्ति, ठीक है, फ्रीक्वेंसी। फोर्टी फोर देखते हैं, निम्नतम अवस्था में हाइड्रोजन परमाणु की कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन की चाल क्या होती है? ये फैक्चुअल क्वेश्चन पूछ दिया है यहाँ पे, तो आपसे चाल पूछ रहा है इलेक्ट्रॉन की चाल, तो वो होगा सी बटा एक सौ सैंतीस। तो फोर्टी फोर का आपका हो जाएगा सी। तो ये एक तरीके से आपका टेस्ट हो रहा है, तो आप अपने स्कोर जरूर बताएं। अगला क्वेश्चन देखिए फोर्टी फाइव, एक कृष्णिका एक उच्च तापक्रम टी के पर ई वॉट व प्रति वर्ग मीटर की दर से ऊर्जा का विकिरण करती है। जब टी बटा थ्री के तापक्रम कर दिया जाए तो विकिरण ऊर्जा वर्ग मीटर में होगी, ये आपसे पूछ रहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा, इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा ई बटा एटी वन, ठीक है। सो पैंतालीस का सी। एक बस आपका कैलकुलेशन वाला आएगा, बाकी तो सारे वही रटने वाले हैं। अम्ल जो अम्लीय के एम एन ओ फोर का रंग नष्ट कर सकता है वो इन तीनों में से कौन सा होगा? पोटेशियम परमैंगनेट का रंग नष्ट कर सकता है, इन तीनों में से बताइए कौन सा होगा। आपका जो भी विषय हो, नौ से दस, छह से आठ में सबको जीएस पढ़ना है, ठीक है। तो वो हो जाएगा हमारा C six H eight O seven, ठीक है। इसका रासायनिक नाम आप कमेंट करके बताएं। तो ऑप्शन नंबर बी। फोर्टी सेवन पे चलते हैं। देखिए, बांग्लार माटी बांग्लार जल के लेखक कौन थे, जो मूल रूप से उन्नीस सौ पाँच में लॉर्ड कर्जन द्वारा बंगाल के विभाजन के खिलाफ एक विरोध गीत था और जिसके लिए पश्चिम बंगाल विधानसभा ने हाल ही में नए राज्य गान के रूप में एक प्रस्ताव पारित किया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में उद्घाटित किए गए भारत के नए संसद भवन के, और ये क्वेश्चन कई बार पूछ लिया है, अभी वन टू फाइव वाले में भी पूछा था, सिक्स टू एट में भी, नौ से दस में भी, तो इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को यहाँ पे रखा है because ये बहुत बार पूछा है। और वो है जो नया संसद भवन है ना, उसके वास्तुकार हैं Bimal Patel. So option number A. ये देखिए, फिल्म महोत्सव वगैरह से क्वेश्चंस जरूर आते हैं। सेवेंटी सिक्स जो कांस फिल्म महोत्सव हुआ था दो हज़ार तेईस में, तो कौन सी भारतीय फिल्म प्रदर्शित की गई थी, ये आपसे पूछ रहा है। तो अनुराग कश्यप की केनेडी, कनु बहन की आगरा, नीरज पांडे की खाकी। तो सारे सही हैं, इसलिए हम जाएंगे डी के साथ।
चलिए फिफ्टी पे चलते हैं। कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस आपको मैं कराऊंगी ताकि आपका समय बचे। देखिए यहाँ पे अजाली ओसमानी, जिन्होंने अफ्रीकी संघ के वर्तमान अध्यक्ष के रूप में नई दिल्ली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में भाग लिया, जो जी ट्वेंटी का सबसे नया सदस्य बन गया है, वे अफ्रीकी संघ के किस देश के राष्ट्रपति हैं बताइए? तो वो हैं कोमोरोस। ये क्वेश्चंस बहुत पूछता है कि कोई भी अगर नया, जैसे कि अगर सेवेंटी फाइव गणतंत्र दिवस पे जो गेस्ट आए थे हमारे, तो उनका नाम भी पूछ सकता है, प्लस वो किस देश के हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें बहुत पूछी जाती हैं। जैसे कि देखिए जी ट्वेंटी, इससे रिलेटेड भी बहुत क्वेश्चन बना कि जो नया सदस्य बना है वो किस देश के राष्ट्रपति हैं, तो कोमोरोस, ठीक है, पचास का सी। फिफ्टी वन देखिए, दिवस भी याद कर लीजिएगा कुछ इंपॉर्टेंट, जैसे कि आपका पृथ्वी दिवस बाईस अप्रैल होता है, जल दिवस हो गया, पर्यावरण दिवस हो गया, उसी तरीके से हमारा मानव अधिकार दिवस हो गया, दस दिसंबर को मनाते हैं। फिफ्टी वन का बी। बिहार का भी आप देख लीजिएगा कि कब, जैसे कि उत्तराखंड, यूपी, बिहार ये एक दूसरे से कब अलग हुए थे, तो इनका भी आपको डेट वगैरह याद रखना है, क्योंकि बिहार का ही क्वेश्चन है, बिहार के ही एग्जाम है। अब यहाँ से आपका अगला क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय सेना आईएनए के संस्थापक कौन थे? तो वो थे मोहन सिंह, ठीक है, याद रखिएगा। ताना भगत आंदोलन किससे संबंधित है? दलित से, आदिवासी से या किसान से? तो वो है आदिवासी। ताना भगत आंदोलन आदिवासी आंदोलन से संबंधित है, ऑप्शन नंबर बी। किस राज्य में रक्षाबंधन को वृक्ष सुरक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है बताइए? किस राज्य में रक्षाबंधन को वृक्ष सुरक्षा दिवस के रूप में? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार। तो वो है बिहार। बिहार में जो रक्षाबंधन है ना, इसको वृक्ष सुरक्षा दिवस के रूप में मनाते हैं। So option number C. Fifty five पे आ जाते हैं। ये देखिए, किस राज्य में काली मिट्टी पाई जाती है? तो कर्नाटक में काली मिट्टी पाई जाती है, गुजरात में भी काली मिट्टी पाई जाती है, उत्तराखंड में जो है ना लाल मिट्टी पाई जाती है। तो ये तो नहीं होगा, बाकी के ये दोनों ऑप्शंस हो जाएंगे, तो हमारे एक से ज़्यादा सही हैं, इसलिए हम डी के साथ जाएंगे, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा हुआ है। फिफ्टी सिक्स देखिए, भारतवर्ष में वनस्पति एवं जीवों की कितनी प्रजाति पाई जाती है, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इक्यासी हजार प्रजाति जीवों की और सैंतालीस हजार प्रजाति वनस्पति की। तो ये संख्या सही है, आप सही वाला याद रखें। जब जब भी आपसे पूछेगा कि वनस्पति और जीवों की जो यहाँ पर, एक मिनट, जब भी आपसे पूछेगा कि भारतवर्ष में वनस्पति और जीवों की कितनी प्रजाति पाई जाती हैं, तो इक्यासी हजार आपकी जीवों की है और सत्ता सैंतालीस हजार आपकी वनस्पति की है। तो ये नंबर याद कर लो, कभी भी पूछा जा सकता है किसी भी एग्जाम में। चलिए 57 पे चलते हैं। यहाँ पर लिखा है कि खनिज ये है निम्न में से किस चट्टान के स्तर में जमा होता है। जो मिनरल्स है ना, अवसादी, रूपांतरित, आग्नेय, इनके किस स्तर में जमा होता है ये आपसे पूछ रहा है। तो वो अवसादी चट्टान, जो भी मिनरल्स हैं वो अवसादी चट्टान के स्तर पर जमा होता है। तो 57 का आपका ए हो जाएगा। 58 देखिए, निम्न में से कौन सी एक फलीदार फसल है? दलहन, ज्वार, बाजरा, इन तीनों में से कौन एक फलीदार फसल है? तो वो हो जाएगा दलहन। दलहन जो है ना एक फलीदार फसल है। So option number A. अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन से दो चरम स्थान पूर्व पश्चिमी गलियारे से जुड़े हैं? पूर्व का मतलब ईस्ट, पश्चिम का मतलब वेस्ट। तो इसमें से कौन सा जो है वो पूर्व पश्चिम से जुड़ा हुआ है ये आपको बताना है। तो वो हमारा हो जाएगा सिलचर और पोरबंदर। पोरबंदर गुजरात में और सिलचर बताओ कहाँ पे। तो ये जो है पूर्व पश्चिम गलियारे से जुड़े हुए हैं। So option number C. Sixty question पे चलते हैं। स्टैलेक्टाइट और स्टैलेग्माइट स्थलाकृतियां बनती हैं पवन के द्वारा, भूमिगत जल के द्वारा या बर्फ के द्वारा। तो जो स्टैलेक्टाइट या फिर स्टैलेग्माइट है ये आपका भूमिगत जल द्वारा स्थलाकृतियां ये जो है बनती हैं। तो साठ का आपका बी हो जाएगा। सिक्सटी वन देखिए, बाईस अप्रैल, अभी मैं आपको बोल ही रही थी कि ये सारे दिवस आपको याद रखना है, जैसे कि ओजोन दिवस, स्वास्थ्य दिवस, वैसे ही आपका पृथ्वी दिवस मनाया जाता है बाईस अप्रैल को, ठीक है। तो इसका हमारा पहला हो जाएगा। और विश्व स्वास्थ्य दिवस, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएं। सभी के कमेंट्स को मैं पढ़ती हूँ, जो भी सही बताता है उसे लाइक भी करती हूँ, इससे आपको याद हो जाएगा। बस नहीं आता है तो गूगल कर लो, बट लिखना जरूर। सिक्स टू सिक्सटी टू देखिए, भारत का स्थलाकृतिक मानचित्र किस संगठन द्वारा बनाया जाता है बताइए। तो वो, वो बनाया जाता है भारतीय सर्वेक्षण के द्वारा। जो भी ये स्थलाकृतिक मानचित्र होते हैं ना, वो भारतीय सर्वेक्षण के द्वारा बनाया जाता है। तो बासठ का बी हो जाएगा आपका।
अब 63 पे चलते हैं। यहाँ से आपका भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन शुरू होता है। अठारह के विद्रोह को किसके द्वारा पहली बार में प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के रूप में वर्णित किया गया है? ये क्वेश्चन मैंने कल भी डिस्कस किया था, वही बीपीएससी ने किसी और एग्जाम में पूछा है और यहाँ पर अब दोबारा से क्वेश्चन है, तो आप समझ सकते हो रिपीट क्वेश्चंस होते हैं। वी डी सावरकर, ठीक है, 63 का आपका ए होगा। 64 देखो, निम्न में से कौन सी घटना सबसे पहले हुई थी? मतलब संधा, संथाल विद्रोह, बिरसा मुंडा विद्रोह, ताना भगत। अभी ताना भगत आंदोलन बताओ किससे संबंधित था? मैंने अभी आपको बताया था ना, आदिवासी आंदोलन से। तो इस तरीके से घुमा फिरा के पूछता है। सबसे पहले कौन सा हुआ है बताइए। तो सबसे पहले हुआ है संथाल विद्रोह। कब हुआ है ये आप मुझे बताएंगे, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। 65 देखिए, बंकिम चंद्र चटर्जी का उपन्यास आनंद मठ में किस विद्रोह का उल्लेख है? सन्यासी, पागलपंथी या नील? तो इसमें सन्यासी, और ये भी क्वेश्चन रिपीट है। तो जो बंकिम चंद्र चटर्जी का जो उपन्यास है ना आनंद मठ, उसमें सन्यासी विद्रोह का उल्लेख है, ऑप्शन नंबर ए, पैंसठ का, ठीक है। 66 क्वेश्चन देखिए, प्रथम बार संघर्ष के तरीकों के रूप में स्वदेशी एवं बहिष्कार भारत में कब अपनाया गया बताइए। तो आपको भी पता है जब बंगाल विभाजन हो गया था 1905 में, कांग्रेस जो है उसमें से वाइसराय था, तो जब ये बंगाल विभाजन हुआ तो स्वदेशी एवं बहिष्कार जो है ये अपना लिया गया कि हम विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करते हैं, और ये 1905 में हुआ था बंगाल विभाजन, ठीक है। होम रूल आंदोलन और असहयोग आंदोलन कब हुआ था ये कमेंट करके बताएं, इसका राइट आंसर ए होगा। 67 पे चलते हैं। 67 में यहाँ पर आप देख, एक मिनट, हाँ यहाँ पर देखिए, 1922 में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गया अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? काफी अच्छा क्वेश्चन है, और वो थे चितरंजन दास। ये इसके अलावा भी अध्यक्ष बनते हैं, कब बनते हैं वो बताएं। महात्मा गांधी जी किस अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं? केवल एक बार ही किए हैं, वो भी मुझे बताना आप। तो फिलहाल के लिए इसका राइट आंसर हो जाएगा 1922। 1922 का जो राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन हुआ था गया में, उसके अध्यक्ष थे चितरंजन दास। अगला क्वेश्चन, असहयोग आंदोलन के दौरान किसने बिहार में किसानों की अगुवाई की थी? राजकुमार शुक्ल। इन्होंने कई बार चिट्ठी लिखकर महात्मा गांधी जी को बताया कि हमारे यहाँ पे आ, किस तरीके की चीजें हो रही हैं, ठीक है। नहीं नहीं, एक मिनट ध्यान रखिए, एक मिनट, यही होता मैंने स्पीड में पढ़ लिया। यहाँ पे लिखा है कि असहयोग किसानों के बारे में नहीं, असहयोग आंदोलन के दौरान किसने बिहार में किसानों की अगुवाई की। यहाँ पर देखिए अगुवाई की बात हो रही है और इन्होंने तो बुलाया था महात्मा गांधी जी को राजकुमार शुक्ल ने, तो ये गलती हो जाएगी। और देखो एग्जाम में भी क्वेश्चन में सबसे पहला ऑप्शन ही रखा है राजकुमार शुक्ल, ताकि हम गलती करें। लेकिन जैसे ही मैंने नीचे पढ़ा तो उसके बाद से पता चला कि नहीं, अगुवाई की बात हो रही है ना, किसानों की अगुवाई तो सबसे पहले किसी ने किया है तो वो है स्वामी विद्यानंद।
तो 68 का भी इसी तरीके से आपको भी क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ना है। जल्दीबाजी में अगर कोई भी पढ़ेगा तो वो पहला ही लगा के आएगा। बाकी आंसर्स फाइनल आंसर की से ही कई बार वेरीफाई हैं, तो आप इस पर भरोसा कर सकते हैं। 1817 में कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डेविड हेयर। ठीक है, तो 69 का आपका बी होगा। 70 पे चलते हैं। इनमें से किसने कहा था कि कांग्रेस का महल लड़खड़ा रहा है और भारत में रहते हुए मेरी एक बड़ी महत्वाकांक्षा है कि मैं शांति के साथ इसे मरने में सहयोग दे सकूं? डफरिन, मिंटो, करजन। काफी फेमस क्वेश्चन है, बताइए। तो ये कहा था करजन ने। करजन ने बोला था कि भाई कांग्रेस तो लड़खड़ा रहा है और मेरी बहुत बड़ी इच्छा है कि मैं इसको देखूं, इसके शांति के साथ इसके मरने में मैं इसका सहयोग कर सकूं। So option number C. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे 39, और नंबरिंग पे ध्यान मत देना क्योंकि क्वेश्चंस इधर उधर से लिए गए हैं इसलिए। तो मायोपिया वह बीमारी है जिसमें व्यक्ति नहीं देख पाता है, दूर का, पास का या दोनों। तो जो ये मायोपिया जिसको होता है ना, वो दूर की वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख पाते हैं। ठीक है, इसको थोड़ा सा जूम करती हूँ कि मायोपिया बीमारी में दूर की वस्तुओं को अच्छे तरीके से नहीं देख पाते हैं। अगला क्वेश्चन, आनुवंशिकता शब्द मुख्य रूप से किसके कॉन्टेक्स्ट में किसे संबर, किसे संदर्भित करता है? तो आप भी जानते हैं ये आनुवंशिकी जेनेटिक्स को संदर्भित करता है, तो इसका सी हो जाएगा। और स्कोर जरूर बताएं आप लोग। जिन डिब्बों में खाना, ये रिपीट क्वेश्चन है, जिन डिब्बों में खाना पैक किया जाता है उन पर टिन की परत चढ़ी होती है, ना कि जिंक की। क्यों बताइए? क्योंकि जिंक ज़्यादा प्रतिक्रियाशील होता है ना टिन के कंपेयर में, इसी वजह से, और कोई रीज़न ही नहीं है। ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि जो जिंक होता है वो टिन की तुलना में अधिक प्रतिक्रियाशील है, सो इसका बी हो जाएगा। 42 पे चलते हैं। वह प्रक्रिया जिसमें प्रकाश संश्लेषण के दौरान वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड को कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तित करते हैं, मतलब फोटोसिंथेसिस के दौरान वो कौन सा प्रोसेस है जिसमें CO2 जो है कार्बोहाइड्रेट में एक्सचेंज हो जाता है, वो अपचयन है। ठीक है, तो 42 का आपका बी। 43 देखिए, एक प्रिंटर की गुणवत्ता जो है ना वो किससे निर्धारित की जाती है? तो वो किया जाता है बिंदु प्रति इंच, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे, ट्रैकोमा रोग का संबंध किससे है? फेफड़ों से, कान से, आंख से। तो इसका संबंध है आंख से। ट्रैकोमा, अभी मायोपिया के बारे में पढ़ा हमने, वो भी आंख से संबंधित है। ट्रैकोमा आपका जो है 44 नंबर, ये भी आंखों से ही संबंधित है, तो हो गया इसका सी।
45 देखिए, निम्न में से कौन सा न्यूटन की गति का जो तीसरा नियम है ना वो उपयोग करता है? तो तीनों के तीनों ही करते हैं, अंतरिक्ष रॉकेट, वेंचुरीमीटर, तीरंदाजी, तो इसलिए हम जाएंगे डी के साथ। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, रासायनिक गुणों को अपवर्तित रखते हुए एक परमाणु के नाभिक में जोड़े जाने वाले कौन से कण हैं? तो वो है न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन नहीं, वो जो जोड़ा जाता है वो है न्यूट्रॉन। तो 46 का ए। अगला क्वेश्चन देखिए 47, देखिए तो ये ट्विटर की बात किया जा रहा है यहाँ पे, और आपको पता है कि ट्विटर का नाम अब एक्स हो चुका है, चिड़िया जो है वो उड़ चुकी है, और वही क्वेश्चन पूछ रहा है कि जब बर्ड था उस समय उसके निर्माता कौन थे। एलन मस्क द्वारा सिग्नेचर ब्लू बर्ड लोगो को बदल कर इन्होंने एक्स लोगो लगा दिया था। और जब ये 2012 में अंतिम संस्करण में ट्विटर के जो प्रतिष्ठित जिन्होंने बर्ड का निर्माण किया था, बर्ड निर्माता, तो वो किसे माना जाता है, ये आपसे पूछ रहा है। सो ऑप्शन नंबर बी है मार्टिन ग्रासर, 47 का बी। 48 देखिए, इस वर्ष रिलीज हुई उच्च अवधारणा विज्ञान के बारे में प्रसिद्ध फिल्म ओपेनहाइमर, इसके डायरेक्टर कौन है ये आपसे पूछ रहा है। तो वो हैं क्रिस्टोफर नोलन, ओपेनहाइमर के डायरेक्टर हैं। So option number A. अगले क्वेश्चन पे चलते हैं 49, निम्न में से किसने राष्ट्रमंडल खेलों के 2026 संस्करण की मेजबानी से इसके मेजबानी से इसके आयोजन पर भारी अनुमानित व्यय के कारण अपना नाम वापस ले लिया है? तो इन तीनों में से बताओ कौन है? London UK, Kuala Lumpur Malaysia, Victoria Australia. तो वो है विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया, इन्होंने नाम जो है वापस ले लिया है। ठीक है, तो सी हो गया। 50 पे चलते हैं। इंडिया के बारे में आपको पता है एक समय काफ़ी कंट्रोवर्सी चल रही थी, वही आपसे पूछ रहा है कि जो विपक्षी राजनीतिक दलों के गठबंधन इंडिया का फुल फॉर्म क्या है। तो अगर ऑप्शंस देखें ना तो बहुत ही लिटिल बिट इसमें चेंज है, तो याद कर लो, रट लो। इंडिया का है इंडियन नेशनल, आई से इंडिया, इंडियन होगा, इंडिया नहीं होगा, ठीक है। एन से नेशनल होगा, डी से डेवलपमेंट होगा, आई से इंक्लूसिव होगा और ए से अलायंस। तो हम जाएंगे पहले के साथ, इंडियन नेशनल डेवलपमेंटल मेंट, इस पे भी ध्यान देना, डेवलपमेंट नहीं है, डेवलपमेंटल है, inclusive alliance. So option number A. अगला क्वेश्चन देखिए, अगस्त 2023 में जब चंद्रयान 2 को चंद्र ऑर्बिटर ने चंद्रयान 3 के लैंडर मॉड्यूल से संपर्क स्थापित किया तो उसने क्या संदेश भेजा था? Welcome home, चलो चांद के पार चलें, या फिर welcome बडी। तो उसने संदेश दिया था welcome buddy, option number C. 52 पे चलते हैं।
1989 में लोकतंत्र समर्थक आंदोलन को कुचलने वाले चीन के पूर्व राष्ट्रपति, जिसने लोकतंत्र को जो कुचलने वाला जो चीन का था राष्ट्रपति, उसका नाम आपसे पूछा जा रहा है और वो है जियांग जैमीन। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिए, आयरलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में दूसरे कार्यकाल के लिए किसे चुना गया है? तो वो है लियो वराडकर। इनको चुना गया है कार्यकाल के लिए, दूसरे कार्यकाल के लिए आयरलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में लियो वराडकर। 54 देखिए, भारत में आयोजित जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में अफ्रीकी संघ को स्थायी सदस्य बनाया गया। तो ये अफ्रीकी संघ के अध्यक्ष कौन है बताइए? वो हैं अजाली औसमनी। ठीक है, अफ्रीकी संघ के अध्यक्ष हैं अजाली असम असमनी। ठीक है, सो ऑप्शन नंबर ए। असमोनी भी याद रखेंगे तो भी हो जाएगा। 55 देखिए, कूट टाइप का क्वेश्चन दोबारा से पूछ लिया है यहाँ पे। देखिए, भौगोलिक क्षेत्रफल के अनुसार भारत की निम्नलिखित भौतिक जो फिजियोग्राफिक इकाई के को आरोही क्रम में आपको अरेंज करना है। तो केंद्रीय उच्च भाग, महान मैदान, तटीय मैदान, उत्तरी परत। अवरोही में नहीं, आरोही क्रम पूछा है आपसे, तो बताइए। तो देखिए, सबसे पहले तो इसमें हो जाएगा तटीय मैदान, उसके बाद से आपका केंद्रीय उच्च भाग, ये दूसरे पे हो जाएगा, देन आपका तीसरे पे हो जाएगा महान मैदान और चौथे पे हो जाएगा उत्तरी पर्वत। तो अगर आप यहाँ ऑप्शंस में देखें तो हमारा होगा थ्री, उसके बाद से वन, फिर उसके बाद से two, four, option number A. तो इस तरीके से हमने अरेंज कर लिया, ऑप्शन नंबर ए इसमें सही हो जाएगा। अगला फिर से वही है, उत्तर से दक्षिण की ओर अब आपको लगाना है, मतलब नॉर्थ टू साउथ। सबसे नॉर्थ में क्या है और सबसे साउथ में क्या है। तो लद्दाख, काराकोरम, पीर पंजाल, जास्कर, सब एकदम आसपास के ही हैं, इसलिए क्वेश्चन ही पूछा गया है आपसे। तो देखिए, सबसे ज़्यादा नॉर्थ में आप मुझे बताओ काराकोरम है, ठीक है, तो दूसरा तो आपका सबसे पहले होगा, उसके बाद से आपका लद्दाख है, ठीक है, देन आपका जास्कर है और पीर पंजाल मतलब तीसरा सबसे लास्ट में है। तो अगर आप देखें तो हमारा होगा टू वन फोर थ्री, ठीक है, मतलब ये पीर पंजाल तीसरा तो आपका सबसे लास्ट में ही होगा। इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। तो सबसे उत्तर में कौन है बताइए, वो है काराकोरम, और सबसे ज़्यादा दक्षिण में अगर आपसे पूछे वो कौन है तो वो है पीर पंजाल। काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस यहाँ पर इन्होंने बनाया है, सो ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए 57 पे चलते हैं। भारत में मा, मानसून सीजन में अधिकांश चक्रवातों की उत्पत्ति होती है, तो 10 डिग्री उत्तर और 15 डिग्री उत्तर अक्षांश के मध्य, ऑप्शन नंबर बी।
अगला क्वेश्चन देखिए 58, निम्न क्षेत्रों में से कौन सा भूस्खलन प्रोन नहीं है? ध्यान दीजिएगा, नहीं पे, नहीं वाले क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से करना है। तो देखो पश्चिमी घाट भी है, हिमालयी क्षेत्र भी है, पूर्वी घाट नहीं है, और जो नहीं है वही हमारा इसमें सही हो जाएगा। So option number B. अगला क्वेश्चन है 59, निम्न में से भारत का कौन सा तट उग्र उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से सबसे अधिक प्रभावित है? मालाबार, कोरोमंडल, कोंकण, बताइए। तो वो है हमारा कोरोमंडल, ये जो है ना सबसे अधिक प्रभावित है, ऑप्शन नंबर बी। 60 पे आ जाते हैं। जब बहता पानी चिकनी मिट्टी को काटता है और गहरे चैनल बनाता है तो उसको क्या कहते हैं? उसे कहते हैं गली कटाव। ठीक है, जब वो काटेगा चिकनी मिट्टी को तो जो चैनल बनता है उसे कहते हैं गली कटाव। आगे बढ़ते हैं, देखिए निम्न में से कहां पर अक्टूबर और नवंबर के महीनों में बारिश होती है? तो कहां पर होता है अक्टूबर और नवंबर में बारिश? और वो होता है कोरोमंडल तट पर। तो ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखिए, फलों एवं सब्जियों की खेती क्या कहलाती है? फूलों की खेती, कृषि या फिर बागवानी? बताओ। इसे हम कहते हैं बागवानी। ठीक है ना, तो ये फूलों की सब्जी ना ही कृषि है। फलों और सब्जी की खेती को कह, वो कहलाता है हॉर्टिकल्चर, बागवानी। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय आंदोलन का क्वेश्चन है ये। बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान पटना, आरा और सहाबा, शाहाबाद जिलों में किसने नेतृत्व प्रदान किया? बताइए। और वो हैं कुंवर सिंह। याद रखिएगा कि इन्होंने पटना, आरा और शाहाबाद जिलों में नेतृत्व प्रदान किया था, कुंवर सिंह जी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, बंगाल का विभाजन प्रभावी कब हुआ? यहाँ पर देखो 1905, ये तो पता ही है, एग्जैक्ट डेट अब आपको याद करना है, और वो है 16 अक्टूबर 1905। प्रभावी हुआ है पूछा है ना आपसे, इसलिए 16 अक्टूबर 1905 राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, बंबई में कांग्रेस द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव पास किया गया 9 अगस्त 1942, 8 अगस्त 1942 या 7 अगस्त 1942। तो इन तीनों में से बताओ कौन सा होगा। तो आपसे पूछा है बंबई में, ठीक है, बंबई की बात हो रही है इसलिए 8 अगस्त 1942, तो 65 का बी। आगे चलते हैं, अंग्रेजों ने भारत पर लंबे समय तक राज्य कैसे किया? बताओ। कांग्रेस की उत्तर उदरवाद, उदारवादी नीतियों के कारण, भारतीय नेताओं की गिरफ्तारी या फिर बांटो और राज करो। आपको पता है इसका आंसर क्या होगा, क्योंकि अंग्रेज की एक ही नीति थी, बांटो और राज करो, इसी वजह से इन्होंने काफी तभी तो विभाजन भी किया था बंगाल का। So option number C.
67 पे चलते हैं। निम्न में से किस तिथि को रानी विक्टोरिया की उद्घोषणा जारी हुई? और वो है 1 नवंबर अठारह सौ अंठावन। इस दिन रानी विक्टोरिया की जो उद्घोषणा है वो जारी हुआ। आगे चलते हैं। इसमें से आपको सारे स्टेटमेंट्स पढ़ने हैं और बताना है कि कौन सा सही है। राजा राम मोहन राय नवीन शिक्षा के अग्रणी थे, सही है। स्वामी दयानंद ने भारत भारतीयों के, के लिए का नारा दिया, ये भी सही है। विवेकानंद ने विश्व धर्म संसद में भी भाग लिया था, ये भी सही है। तो हम जाएंगे डी के साथ। चलिए, इनमें से कौन इंग्लैंड में भारत के अनाधिकारिक दूत बने? और वो हैं दादा भाई नौरोजी। ठीक है, ये जो है अनाधिकारिक इंग्लैंड में भारत के दूत बने थे। So option number B. अगला क्वेश्चन, और अगर टोटल मिलाकर देखूं तो मैंने अभी आपके साथ 70 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। 70 में से आपके कितने मार्क्स बने हैं प्लीज़ बताना, क्योंकि क्वेश्चंस पेपर को ढूंढ कर सारी चीज़ें आप सभी के सामने लेकर आने में काफ़ी मेहनत लगती है। तो आप इस पर प्लीज़ लाइक कीजिएगा अगर आपको पसंद आए। और मॉक टेस्ट होते रहेंगे जो कि प्रीवियस क्वेश्चंस ही हैं। भारत सरकार अधिनियम 1935 को किसने गुलामी का चार्टर बताया, बताइए। और इसका हो जाएगा ई, मतलब कोई नहीं। तो आप मुझे इसका राइट आंसर बताओगे। एक क्वेश्चन तो आप बता ही सकते हो कि जो 1935 को किसने गुलामी का चार्टर बोला था, क्योंकि ना तो गांधी जी हैं, ना बोस जी हैं, ना ही मोहानी जी हैं, ये गलत आंसर दिया है इसमें। तो इसमें इस, इसका राइट आंसर आप मुझे बताइए, ठीक है। तो ये थी हमारी क्लास। छोटी क्लास होती है बट ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस होते हैं इसमें, आप सभी का टाइम सेव करने के लिए। अब एक घंटे में केवल 30 क्वेश्चंस करूं और आधे घंटे में 70 क्वेश्चंस हमने कर लिया, तो बेटर तो यही है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बाकी की भी क्लासेस आप BPSC TRE 3 के प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.